नमस्कार आप देख रहा हैं विराटोटी फो न्यूज मतूजा कुछ वाहा ने उसे आटो से लेका लक्षमी गंश प्रसूतिग्रह के लिए निकली आटो में अनीता को तेज दर्ध होनी लगा अभी वह गड़ेस पंदिर इलाके में ही पहुंचे थे कि वहां कुछ मिनट में जाम लग गया पांच मिनट में सैक्रों वहां आणे तीर्छे गुषे और ट्रैफिक 300 मीटर तक फैल गया इधर आटो में अनीता की हालत खराब होती चली गई किसी भी समय डिलीवरी हो सकती थी यूवक ने एम्बुलेंस को कॉल किया लेकिन एम्बुलेंस की टीम ने जाम लंबा होने पर उन तक पहुछ पाने में असमर्थता जताई उदर दर्थ से करा रही अनीता की चीप सुनकर पास से गुजर रही एक महिला पहुची जिसने बताया कि वह पेशे से दाई है दाई माने आटो के चारतरप से परदे बंद कर प्रसव कराया ट्रैफिक और गाडियों के शोर के बीच बच्चे की किलकारी गुजी अनीता की पार्वती ने बेटे के जन्व की बबात सुनी तो वह खुशी से जो मुठी इसके बाद प्रसव कराने वाली महिला बहु को जल्दी अस्पतार में भरती कराने की कहकर चली गई वो कौन थी और क्या नाम था उसका किसी को नहीं पता था कहां से आई और कहां चली गई अभ बच्चे को सब कहा रहे हैं आटो में नवजात के जन्व होने के साथ ही ट्रैफिक जाम भी खुल गया इसी आटो से प्रसूता को लेकर लक्ष्मी गंज पहुँचे यहां स्टाफ नर्स और जोती तोमर ने बच्चे और मा का चैपक किया उनका कहना था कि वो दोनों ही सिती खतरनाक थी ऐसे में बच्चे और उसकी मा की जान मुसीबत में फरसकती थी करीब देड़ घंटे तक बहोडार के गड़ेश मंदिर से सड़क जाम लगा रहा लोग बेहाल हुए यहां तक प्रसाव तक कराना पड़ा लेकिन इसके बाद भी पोलिस और ट्राफिक अमल कहीं नजर नहीं आया ऐसे में प्रसाव के दरान महिला या बच्चे को कुछ हो जाता तो उसके लिए कौन जिम्मेदार होता खुल गया खुल गया खुल गया आपके शहर में सर्व सुविधा यूग्त स्काई रेस्टूरेंट खुल गया वेच नॉन वेच भूजन का लुत्फ उठाने के लिए अवश्य पधारी हमारे यहां स्काई स्पेशल थाली के साथ जन्मदिन तिलक इंगेजमेंट रिसेप्शन के लिए हॉल उपलब्भ है ओनलाइन ओडर के लिए संपर्क करें 9039033661 पर पता याद रखें स्काई रेस्टूरेंट विश्विविध्याले रोड लोटस टावर खुटे ही रीव स्काई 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 हाज आच्टा करें स्काई स्काई स्कार मेर खुटे हुटा है?